हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे अपने jio सिम का डेटा बैलेंस चेक कर सकते हो। मतलब कि अभी हमारा कितना जीबी data बचा हुआ है, अभी हमारा जो प्लान है वो कब ख़त्म होने वाला है, कौन सी डेट को ख़त्म होने वाला है, कितना जीबी data ओवरऑल बचा हुआ है, सब कुछ अगर आपको चेक करना होगा तो चलिए आज के इस कमाल के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, तो अगर आपको भी jio का data mb check करना होगा कि कितना MB बचा हुआ है, कितना जीबी बचा हुआ है, तो बहुत सिंपल है। इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको प्ले स्टोर का ऐप ओपन कर देना है। अभी आपको यहाँ पर प्ले स्टोर पे सर्च कर देना है my jio, या फिर आप jio भी सर्च करोगे तो भी ये ऐप आ जाएगा। तो आपको इस वाले ऐप को डाउनलोड करके ओपन कर देना है। तो अब जैसे आप इस वाले ऐप को ओपन करोगे तो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। सबसे पहली बार जब आप इस ऐप को ओपन करोगे तो यहाँ पर आपको आपका जो भी jio का मोबाइल नंबर होगा वो मोबाइल नंबर एंटर करना है और इस वाले ऐप पे लॉगिन कर देना है। जैसे आप इस वाले ऐप पे लॉगिन करोगे तो यहाँ पर जो भी परमिशंस मांगी जाएगी इसे आपको अलाउ कर देना है और जो भी बाकी परमिशंस है उन्हें अलाउ कर देना है। तो फाइनली आप यहाँ पर देख सकते हो कि अभी हमारा my jio का ऐप ओपन हो चुका है। अभी अगर आपको चेक करना होगा कि आपके jio सिम का balance कितना बचा हुआ है, कितना जीबी data आज का बचा हुआ है, वो पूरा अगर आपको चेक करना होगा तो बहुत सिंपल है। इसके लिए आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा कुछ इस तरीके का मोबाइल वाला, तो फिर आपको ये मोबाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप आपके मोबाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो, अभी आपको यहाँ पर सबसे पहले तो आपका मोबाइल नंबर वगैरह दिखाई देगा, ये आप देख सकते हो, ये रहा हमारा मोबाइल नंबर। अब उसके नीचे की तरफ अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आज के दिन का कितना जीबी data बचा हुआ है वो सब कुछ आपको दिखाई देगा और टोटल कितना जीबी data है वो आपको दिखाई देगा। तो जैसे कि हमारा जो प्लान है वो 1.5 GB per day का है, तो आप देख सकते हो 1.5 GB per day, और उसमें से जो आज का data है वो 1.35 GB अभी भी बचा हुआ है। तो ये कितना जीबी बचा हुआ है वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा, तो ये आप चेक कर सकते हो। अभी अगर आप नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि आपका प्लान कौन सा है। तो अभी आप देख सकते हो, अभी हमने जो करंट प्लान है ना वो 666 रुपीज़ वाला है, जो कि खत्म होने वाला है 28 जुलाई 2024। तो ये वाला प्लान कितने पैसे वाला है और कब खत्म होने वाला है, ये सब कुछ आपको यहाँ पर दिखाई देगा। अगर आप प्लान डिटेल पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको पूरी डिटेल दिखाई देगी कि आपका प्लान कौन सा था। तो ये आप देख सकते हो 666 रुपीज़ वाला 3 मंथ्स का प्लान है, जिसमें कि 1.5 GB per day हमारा मिलता है। ये वाला जो प्लान है ये 28 जुलाई को ख़त्म होने वाला है और जो SMS है वो 100 SMS है, वॉइस कॉल जो है वो अनलिमिटेड है। ये सब कुछ आप चेक कर सकते हो। तो यहाँ पर तो आपको करंट जो भी आपका रिचार्ज प्लान होगा वो आपको दिखाई देगा। लेकिन अगर आपने एडवांस में कोई रिचार्ज करवा के रखा है, अगर आपने एडवांस में कोई प्लान डलवा करके रखा है, तो फिर आपको वो आपको अपकमिंग में दिखाई देगा। तो उसके लिए आपको यहाँ पर अपकमिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई देगा कि अगर आपने कोई एडवांस में कोई प्लान डलवा रखा है तो वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। जैसे कि आप देख सकते हो एडवांस में भी मैंने प्लान डलवा करके रखा है, जिसमें कि ये वाला जो प्लान है ये है 2545 रुपीज़ वाला, जो कि है 3336 डेज़ के लिए, और ये है 1.5 GB per day. तो ये भी आपको दिखाई दे रहा होगा। और इसमें कितना GB per day data है, कितना SMS है, कितना वॉइस कॉल है, वो सब कुछ आपको दिखाई देगा। तो कुछ इस तरीके से आप आपके jio सिम में कितना data GB पड़ा हुआ है, कब ये ख़त्म होने वाला है, क्या इसकी वैलिडिटी है, ये सब कुछ आप चेक कर सकते हो। तो अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much.